आज हम लोग ratio चैप्टर से कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 36 से सॉल्व करेंगे और इससे पहले का जो क्वेश्चन है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए देर न करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए। तो देखिए क्वेश्चन में दिया गया है ए बी और सी एक साझेदारी में इतना रुपया का मुनाफा अर्जित करते हैं, मतलब इतना रुपया का उसको प्रॉफिट हो रहा है, जिसे ए बी सी में five is to three is to one के अनुपात में बांटा जाता है। तो बी का हिस्सा कितना है वो हमको फाइंड करना है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए ए बी सी का ratio हमको दिया गया फाइव थ्री वन और इसी ratio में इतना पैसा को बांट रहा है। क्लियर है, क्वेश्चन समझ में आ गया। तो बोल रहा है बी का हिस्सा क्या, हमको फाइंड करना है बी का। तो बहुत ही सिंपल, इसको क्या करेंगे हम लोग ऐड कर लेंगे, पाँच और तीन आठ और एक नौ, तो नौ से इसको हम लोग को डिवाइड कर देना है। तो हम लोग का आ जाएगा one three three seven seven. Clear है। इतना आने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अब बी का हिस्सा बोला गया है तो बी का हिस्सा कितना है, तीन भाग है, तो बस इससे मल्टीप्लाई कर देंगे one three three seven seven को। तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोग का आंसर इजीली आ जाएगा। तो इससे मल्टीप्लाई करने के बाद हम लोग का आएगा four zero one three one. Clear, और यही हम लोग का आंसर हो जाएगा फोर जीरो वन थ्री वन। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए, इसमें दिया गया है आर के पास क्यू के रुपयों का दुगना है, आर है और क्यू है, तो आर के पास जो है क्यू से दुगना पैसा है, पर क्यू के पास आर से बयालीस रुपया पाने के बाद क्यू के पास क्या हो रहा है, आर से बयालीस रुपया पा रहा है। क्यू क्या कर रहा है, आर से बयालीस रुपया मिल रहा है। तो देखिए क्यू को क्या हो रहा है, आर से बयालीस रुपया मिलेगा तो क्या होगा, इसके पास बयालीस रुपया बढ़ जाएगा, समझने वाली बात है। और इसके पास क्या होगा, बयालीस रुपया घटेगा। और क्यों घटेगा, क्योंकि ये बयालीस रुपया इसको दे रहा है तो इसके पास घटेगा और इसके पास बढ़ेगा। क्यू के पास आर से इतना रुपया पाने के बाद आर के पास क्यू का एक बटा चार है, भाग है, तो एक बटा चार मतलब क्या, वन बाई फोर को हम लोग वन इज टू फोर भी लिख सकते हैं। इसको पैसा मिलने के बाद क्या हो जा रहा है, ratio कितना हो जा रहा है, वन इज टू फोर का ratio हो जा रहा है। तो क्यू के पास आरंभ में कितने थे, तो क्यू के पास आरंभ में कितना था, वन था। क्लियर, और यही हमको फाइंड करना है, एक हिस्सा जो है इसका वही हमको फाइंड करना है। क्लियर है, क्वेश्चन समझ में आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, टू है और यहाँ पे वन है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं टू एक्स और इसको लिख सकते हैं वन एक्स, मतलब एक्स लिख सकते हैं। अब क्या कर रहा है कि ये जो है बयालीस रुपया इसको दे रहा है, तो इसके पास क्या हो रहा है, आर के पास घट रहा है, तो आर का भाग कौन है, ये वाला है। इसमें क्या हो रहा है, बयालीस रुपया घट रहा है और इसको बयालीस रुपया मिल रहा है, तो इसके पास बयालीस रुपया बढ़ रहा है, ऐड कर दिए। क्लियर। अब इतना होने के बाद ratio क्या हो रहा है, वन बाई फोर हो जा रहा है, मतलब वन इज टू फोर हो जा रहा है। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग का एक्स का वैल्यू आएगा, तो एक्स का वैल्यू ही ना क्यू का वैल्यू है, क्यू का हमको निकालने बोला गया है। आरंभ में कितना था, तो आरंभ में कितना था, एक भाग था, तो एक भाग को हम लोग क्या माने, एक्स, तो जो एक्स का वैल्यू होगा वही हम लोग का आंसर हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो फोर टू जा एट एक्स माइनस, इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो हो जाएगा वन सिक्स एट जीरो जीरो, फिर इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो x plus four two zero zero.
अब एक्स वाले को एक साइड कर लेते हैं, एट एक्स है और इधर ये आ जाएगा तो हो जाएगा सेवन एक्स। अब ये इससे इधर चल जाएगा तो ये ऐड हो जाएगा, तो बयालीस सौ प्लस सोलह हज़ार आठ सौ तो हो जाएगा इक्कीस हज़ार। अब x is equal to seven का टेबल में ये कट जाएगा थ्री थाउजेंड बार में, तो एक्स का वैल्यू हम लोग का आया थ्री थाउजेंड और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यदि अठारह एक्स और बहत्तर है, ठीक है, एक क्रमानुपात, एक क्रमागत अनुपात में है तो एक्स ज्ञात कीजिए। तो एक्स का वैल्यू हम लोग को फाइंड करने बोला गया है, ठीक है। तो जैसे हम लोग ज्ञात कर रहे थे तृतीयानुपात, चतुर्थानुपात, तो उसी तरीके से इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। लेकिन ट्रिक से हम लोग पहले इसको सॉल्व कर लेंगे सेकंड्स में, उसके बाद हम बताएंगे कि उस तरीके से भी हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए ट्रिक भी लग जाएगा, कैसे कि ये वाला हमको फाइंड करना है तो देख लेंगे कि यहाँ से ये कितना मल्टीपल है, क्लियर है। ये एक रीजनिंग तरह का है, यहाँ से ये कितना मल्टीपल है ये देख लेंगे। तो एटीन फोर जा हो जाता है सेवेंटी टू, ये चार गुना है तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, क्लियर है। ये आपको माइंड में रखना है। अब देखिए कैसे हो रहा है ये भी हम समझा रहे हैं। एटीन टू जा थर्टी सिक्स, अब जो थर्टी सिक्स आया ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब ये कैसे हो रहा है वो देखिए, अठारह दूने छत्तीस, फिर छत्तीस दूने बहत्तर, अठारह दूने छत्तीस, फिर छत्तीस दूने बहत्तर, ऐसे जा रहा है, इसका दोगुना फिर इसका दोगुना। तो कैसे पता किया हम, डायरेक्टली इसका देख लेंगे चार गुना है तो इसका ये कितना होगा, दो गुना होगा। और ऐसा कैसे आएगा तब हम लोग ऐसे करेंगे। लेकिन अब बहुत क्वेश्चन ऐसा रहेगा कि यहाँ पे वैल्यू दूसरा दे देगा, यहाँ पे दस दे देगा, यहाँ पे बारह दे देगा, अब इसका मल्टीपल ही नहीं हो रहा है तो इसको कैसे निकालेंगे, तब ये वाला तरीका काम नहीं करेगा। लेकिन ये वाला भी तरीका आपको माइंड में रखना है, जब मल्टीपल में दिया रहे, मैक्सिमम चांसेस ये रहता है कि मल्टीपल में ही देता है, लेकिन नहीं दे तो ऐसे देगा या पॉइंट के फॉर्म में दे देगा, तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग बेसिक तरीका को यूज करेंगे। तो देखिए बेसिक तरीका क्या कहता है, अठारह है, एक्स है और बहत्तर है, हमको एक्स फाइंड करना है, लेकिन चार गो होता है, ठीक है। ये सब केस को हम लोग सॉल्व करते हैं तो चार गो होता है, जैसे चतुर्थानुपात निकालते हैं, तृतीयानुपात निकालते हैं, चार गो होता है, तो इस तरीके से ये वाला होगा चार गो, तीन ही को दिख रहा है तो एक वाला कौन सा होगा, तो बीच में ही होगा एक। तो और क्या लिखेंगे हम लोग, एक्स ही लिखेंगे, अलग अलग वैल्यू नहीं लिखेंगे। अब ये अनुपात हो गया और ये समानुपात हो गया, ये अनुपात। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग का आंसर आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, एटीन is to x का मतलब क्या है, eighteen by x equal to x by seventy two. अब एक्स इंटू एक्स हो जाएगा x square is equal to eighteen into seventy two. अब x square is equal to, देखिए इसको भी मल्टीप्लाई मत करिएगा, यहाँ पे बहुत कोई क्या करेगा मल्टीप्लाई करेगा, टाइम को वेस्ट करेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको तोड़ देंगे, तो इसको तोड़ सकते हैं नाइन टू जा एटीन, इसको भी हम लोग तोड़ सकते हैं नाइन एट या सेवेंटी टू। अब देखिए हम लोग इजीली निकाल सकते हैं, नाइन इंटू नाइन का क्या निकलेगा, नाइन, स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पे रूट चढ़ जाएगा, स्क्वायर को अगर हटाएंगे तो इधर क्या हो जाएगा, रूट चढ़ेगा। अब रूट से कैसे निकलेगा, दो गुना में से एक गुना निकल गया। अब देखिए यहाँ पे टू है, यहाँ पे एट है, तो एट को और तोड़ देते हैं, एट को और तोड़ देते हैं, टू टू जा फोर, टू जा एट। अब देखिए चार को दो है तो चार को दो में से दो को दो निकल के आ जाएगा। अब देखिए नाइन टू जा एटीन, टू जा थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स हम लोग का आंसर हो जाएगा। इस तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए, इसमें दिया गया है ए बी तथा सी के मासिक वेतन का अनुपात two is to three is to five है। तो ए बी और सी, और इसका ratio क्या है टू थ्री फाइव, और मासिक वेतन का अनुपात है। यदि सी का मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से बारह सौ रुपया अधिक है, यहाँ पे समझिएगा सी का जो वेतन है वो ए से कितना है, बारह सौ अधिक है, तो सी का जो है ratio में कितना अधिक है देखेंगे, ए से कितना अधिक है, तो सी का जो है ए से देखेंगे ratio में, तो हम लोग दो है यहाँ पे पाँच है, तो तीन अधिक है। क्लियर है, सी का कितना अधिक है तीन इसमें ratio में, तो तीन अधिक हो रहा है, और वेतन में कितना अधिक हो रहा है, बारह सौ अधिक हो रहा है, तो हम बोल सकते हैं कि तीन भाग का वैल्यू है ये बारह सौ, तो इससे डिवाइड कर देंगे तो एक भाग का वैल्यू निकल के आ जाएगा, तो एक भाग का वैल्यू हम लोग का चार सौ आया। तो बी का मासिक वेतन बताना है, ठीक है, वार्षिक वेतन बताना है, तो वार्षिक बोले या मासिक बोले कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर, हमको बस मल्टीप्लाई कर देना है इससे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो मासिक वेतन ही निकले के आ जाएगा, वार्षिक नहीं निकलेगा, अभी मासिक निकलेगा। तो 400 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो चार तिया बारह सौ, बारह सौ हम लोग का क्या निकला, मासिक वेतन निकला। ठीक है, तो मासिक वेतन हम लोग का निकल के आ गया बारह सौ। अब इसको क्या करेंगे हम लोग वार्षिक वेतन में कन्वर्ट करने के लिए, ये मासिक वेतन मतलब क्या, एक महीने का वेतन आया, तो अब वार्षिक करने के लिए बारह महीना का होता है एक वर्ष, तो बारह से बस मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोग का हो जाएगा बारह गुने बारह कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, और दो गो जीरो है तो दो गो जीरो, तो ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना जरूरी है, नहीं तो बारह सौ टिक करके आप लोग आ जाते हैं। क्लियर है, तो क्वेश्चन को ध्यान से जरूर पढ़िएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए, इसमें दिया गया है कर्मचारियों की तीन श्रेणियों को one is to two is to three के अनुपात में वेतन मिलता है। तो तीन श्रेणी है, वन टू और थ्री मान लेते हैं, और ये कितना ratio में है, वन टू और थ्री का ratio में ही वेतन मिलता है। मतलब इसको अगर एक रुपया मिल रहा है तो इसको दो रुपया और इसको तीन रुपया मिलेगा। यदि उन्हें क्रमशः पाँच परसेंट, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की वेतन वृद्धि मिले तो वेतन का नया अनुपात क्या हो जाएगा। अब देखिए बोल रहा है वेतन में वृद्धि हो रहा है, अब ratio वेतन में जितना वृद्धि होगा ratio में भी हम लोग उतना ही वृद्धि करेंगे, उतना ही परसेंट का वृद्धि करेंगे। तो देखिए इसका पाँच परसेंट निकालना थोड़ा सा टफ हो जाएगा, पॉइंट में आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ये तीनों को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब बोलिए कि हंड्रेड से ही क्यों, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना ईजी होता है, क्योंकि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे दो को जीरो लगेगा। क्लियर है, तो तीनों को हम लोग हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसा नहीं कि इसको दस से करेंगे तो इसको बीस से, इसको तीस से, ऐसा नहीं, इसको हंड्रेड से करेंगे तो इसको टू हंड्रेड से, ऐसा बिल्कुल नहीं। तीनों को इक्वल वैल्यू से मल्टीप्लाई करना है, तो ratio में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए दो जीरो दो जीरो कट जाएगा तो यही ratio आ जाएगा। अब बोल रहा है उन्हें क्रमशः पाँच परसेंट, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की वेतन वृद्धि मिले, तो इसका क्या मिल रहा है, पाँच परसेंट वृद्धि। तो इसका पाँच परसेंट निकालना बहुत ही आसान है, आप लोगों को जो बेसिक तरीका पता है उससे निकालिए। एक सौ का पाँच परसेंट तो जीरो जीरो कट जाएगा, पाँच हो जाएगा। या फिर हम लोग डायरेक्टली निकालेंगे, एक सौ का कितना भी परसेंट निकाले तो उतना ही होता है। पहला बात माइंड में ये रखिएगा, तो एक सौ का पाँच परसेंट पाँच ही होगा, तो एक सौ पाँच हो गया। ये वृद्धि मिल रहा है इसलिए प्लस करेंगे, और इसको दस परसेंट, तो इसका हम लोग दस परसेंट ईजिली निकाल सकते हैं, दो सौ का दस बटा सौ, अब दो जीरो से दो zero cancel, two into ten हो जाएगा ट्वेंटी। ऐसे करके निकाल सकते हैं या फिर ट्रिक यूज करिएगा। सौ का तो पता चल गया, सौ का पाँच परसेंट पाँच होगा, दस परसेंट दस होगा, डायरेक्टली हम लोग करेंगे, लिख के भी दिखा दिए। अब देखिए दो सौ का हम लोग निकालेंगे, जैसे यहाँ पे निकाले बीस, ऐसे भी हम लोग निकाल सकते हैं या फिर शॉर्ट ट्रिक का यूज़ करेंगे। तो देखिए इसका टेन परसेंट निकालने के लिए एक के बाद पॉइंट देते ही हम लोग का टेन परसेंट निकल जाएगा। तो एक के बाद पॉइंट देंगे और पॉइंट के बाद जीरो की कोई वैल्यू नहीं रहता है, तो टेन परसेंट हम लोग का देखिए बीस निकल के आ गया, तो कितना हो जाएगा दो सौ बीस। अब इसका क्या बोल रहा है फिफ्टीन परसेंट, तो फिफ्टीन परसेंट के लिए हम लोग पहले टेन परसेंट निकालेंगे। ये तरीका तो आपको पता ही है, बेसिक तरीका, ये तो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। अब ये तरीका से हम लोग निकाल सकते ट्रिक से। अब देखिए इसका टेन परसेंट निकालेंगे तो टेन परसेंट के लिए एक के बाद पॉइंट, तो पॉइंट के बाद जीरो का कोई वैल्यू नहीं है। टेन परसेंट थर्टी हो गया और फाइव परसेंट देंगे तो पंद्रह परसेंट हो जाएगा, दस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा। तो दस प्रतिशत हो गया तीस, तो पाँच प्रतिशत कितना होगा इसका आधा पंद्रह, तो कितना हो जा रहा है पैंतालीस, तो इसका पंद्रह परसेंट कितना हो गया पैंतालीस। अब क्या करेंगे ऐड कर देंगे तो हो जाएगा तीन सौ पैंतालीस। क्लियर। अब इसको पूछा गया ratio में क्या होगा, यही वाला ratio पूछा गया है। आपको कुछ नहीं करना था, बस इसका परसेंट निकालना था और ऐड करना था। अब इसको क्या करेंगे हम लोग काट लेंगे, तो देखेंगे फाइव का टेबल में ये कट जाएगा ट्वेंटी वन बार में, ये कटेगा फोर्टी फोर बार में और ये सिक्सटी नाइन बार में कट जाएगा, और ये जो ratio आया यही हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए, इसमें दिया गया एक निश्चित पार्टी में पुरुष और औरतों की संख्या का अनुपात दिया गया वन is to to. पुरुष मतलब मेल और फीमेल, औरत मतलब फीमेल, और ये कितना है वन इज टू टू का ratio में है। यदि दो पुरुष और दो औरत पार्टी छोड़ दे तो ये नया अनुपात जो है इतना बन जाता है। अब देखिए मेल कितना है एक्स, वन मतलब क्या वन एक्स या फिर एक्स लिख लीजिए, ये टू मतलब क्या टू एक्स। अब क्या कर रहा है, दो पुरुष और दो औरत पार्टी छोड़ रहा है, छोड़ रहा है तो क्या होगा घटेगा, तो दो घट जाएगा, इसमें भी इसमें भी दो घट जाएगा। अब दो दो छोड़ना है, छोड़ रहा है तो उसके बाद रे, नया ratio क्या हो रहा है वन इज टू थ्री, मतलब वन बाई थ्री हो जा रहा है। तो प्रारंभ में पार्टी में कितने लोग उपस्थित थे, तो कितने लोग उपस्थित थे वन और टू थ्री, मतलब थ्री एक्स उपस्थित थे। तो थ्री एक्स का जो वैल्यू होगा वही हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब सॉल्व कर लेते हैं। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री इंटू एक्स हो जाएगा three x minus three two जा सिक्स। अब वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स माइनस टू, अब एक्स वाले को एक साइड करेंगे तो थ्री एक्स इधर है, टू एक्स इधर आएगा तो एक्स हो जाएगा। अब माइनस टू इधर है, अब इधर चल जाएगा ये प्लस सिक्स, तो कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा। तो एक्स का वैल्यू फोर आया, तो ये हम लोग निकाल सकते हैं थ्री इंटू फोर, तो थ्री फोर या ट्वेल्व, तो स्टार्टिंग में कितना लोग थे तो बारह, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखिए, और ये जो क्वेश्चन है ये पार्टनरशिप चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। तो ये ratio से रिलेट करता है, इसीलिए इस चैप्टर में ऐड कर दिया गया है। तो देखिए इसमें दिया गया है दिव्या ने इतना रुपया निवेश कर एक व्यापार प्रारंभ किया। तो दिव्या ने पच्चीस हजार रुपया लगाकर एक व्यापार आरंभ किया और छह महीना बाद रीता चालीस हजार रुपया निवेश कर उस व्यापार में शामिल हो गई। रीता जो है शामिल हो रही है, वो कितना पैसा लगा रही है चालीस हजार, लेकिन ये छह महीना बाद शामिल हुई है।
दो वर्ष के बाद लाभ का अनुपात क्रमशः क्या होगा? हमको प्रॉफिट का ratio पूछा गया, कब पूछा गया? दो वर्ष बाद। क्लियर है? तो देखिए इसमें बस एक ही फॉर्मूला यूज होता है इस चैप्टर में, मतलब पार्टनरशिप चैप्टर में सिर्फ हम लोग एक ही फॉर्मूला लगाएंगे, और ये फॉर्मूला है capital into time is equal to profit. Capital into time is equal to profit. तो प्रॉफिट का ratio हम लोग को मिलेगा, किससे मिलेगा? कैपिटल और टाइम को मल्टीप्लाई करने पर। कैपिटल मतलब पूंजी, टाइम मतलब समय। और देखिए ये कैपिटल क्या है, रुपीज में है, टाइम भी हम लोग को लिखना पड़ेगा। अब अब देखिए दिव्या ने पच्चीस हजार रुपया निवेश किया, लेकिन कहीं नहीं बोला गया कि ये छह महीना बाद, पांच महीना बाद, ऐसा कहीं नहीं बोला गया है। और व्यापार कितना दिन तक चला? दो साल तक चला है। ठीक है, दो साल बाद लाभ का अनुपात पूछा गया है, तो दो साल बाद लाभ का अनुपात हम लोग कैसे निकालेंगे? तो कैपिटल है इंटू टाइम करेंगे, तो इंटू टाइम, तो टाइम ये कितना देर के लिए लगाएगी? तो ये कहीं नहीं बोला गया कि ये बीच में पैसा निकाली है या फिर दो महीना बाद लगाई है, ऐसा कुछ नहीं बोला गया दिव्या के बारे में। तो इसका मतलब क्या है, दिव्या पूरे दो वर्ष तक का पैसा लगाई है। तो दो वर्ष में कितना महीना होता है? तो चौबीस महीना। तो महीना में कन्वर्ट करके हम लोग लिख देंगे यहाँ पे। क्लियर है? अब इसका अलग से करेंगे तो ये कितना टाइम के लिए लगाई? चालीस हजार। देखिए तो छः महीना बाद रीता चालीस हजार रुपया निवेश कर व्यापार में शामिल हुई। दिव्या ने स्टार्ट कर दिया पच्चीस हजार से, फिर छः महीना बाद ये आई, तो छः महीना बाद ये आई तो इसका मतलब छः महीना कम समय के लिए ये लगाई है, पूरा दो साल के लिए पैसा नहीं लगाई है। ये क्या की है, छः महीना बाद आई है, तो छः महीना कम समय के लिए लगाई है, तो दो वर्ष में हो जाता है चौबीस महीना, एक वर्ष में बारह महीना, तो दो वर्ष में चौबीस महीना। अब चौबीस महीना में से छः महीना माइनस कर देंगे तो अठारह महीना के लिए ये लगाई। ठीक है, तो दोनों साइड अब कंफ्यूजन ये आ रहा होगा आप लोगों के माइंड में, क्वेश्चन आ रहा होगा कि दोनों में हम मंथ में कन्वर्ट क्यों किए, क्योंकि दोनों साइड में हम ईयर में कन्वर्ट करके नहीं लिख सकते थे। क्लियर है, दोनों साइड में हम लोग को इक्वल यूनिट लिखना है। इधर मंथ में लिखेंगे तो इधर भी मंथ लिखेंगे, इधर अगर ईयर में लिखेंगे तो इधर भी ईयर में लिखेंगे। क्लियर है, तो देखिए इधर एक साल था, ये सॉरी दो साल था, तो दो साल हम लोग डायरेक्टली टू लिख सकते थे, लेकिन इधर डेढ़ साल था तो डेढ़ साल को हम लोग कैसे लिखेंगे फ्रैक्शन में, ठीक है, पॉइंट में कैसे लिखेंगे, तो उसमें थोड़ा सा टफ हो जाएगा, इसीलिए हम मंथ में कन्वर्ट कर दिए। ऐसा नहीं कि नहीं लिखा जा सकता, लिखा जा सकता है ईयर में भी, लेकिन वो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, तो इसीलिए हम लोग इसको मंथ में कन्वर्ट करके लिखेंगे। अब लिख दिए, अब इससे क्या करेंगे, कैलकुलेशन कर लेंगे हम लोग। ratio के इस पार और इस पार काट सकते हैं हम लोग। तो देखिए सिक्स का टेबल में कटेगा, सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। अब फोर का टेबल में ये कट जाएगा, पहले जीरो को काट लेते हैं, तीन जीरो इसमें, तीन जीरो इसमें। अब फोर का टेबल में ये टेन बार में, अब फाइव का टेबल में देखिए टू, फाइव बार में, अब फाइव का टेबल में ये टू बार में। अब कितना हो गया, इधर फाइव बचा और इधर टू थ्री जा सिक्स बचा, तो हम लोग का आंसर क्या आ गया, फाइव इज टू सिक्स। बहुत ही सिंपल सा था क्वेश्चन, बस ये आना चाहिए, ये जिसको आएगा ये वाला बन जाएगा, ये फॉर्मूला नहीं आएगा ये नहीं बनने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाते हैं।
question number forty three देखिए, इसमें दिया गया है मेरे खर्च और बचत के बीच अनुपात जो है थ्री इज टू फोर है। तो मेरे अपने बात अपना ही बात किया जा रहा है क्वेश्चन में, खर्च और बचत का बात कर रहा है, कितना थ्री इज टू फोर है। यदि यह अनुपात फोर इज टू थ्री करना हो, ये अनुपात क्या हो रहा है फोर इज टू थ्री करना हो, तो खर्च में कितने परसेंट की वृद्धि होगी। देखिए ये क्या हो रहा है, थ्री इज टू फोर है, फोर इज टू थ्री करना है, बस इसको क्रॉस कर दिया गया है। तब हम लोग कैसे करेंगे, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो खर्च में कितने परसेंट की वृद्धि होगी ये पूछा गया है, तो खर्च में डायरेक्ट देखेंगे कितना बढ़ा है ratio में, ये थ्री है, ये फोर हो गया है, तो कितना बढ़ा, एक बढ़ा, ठीक है, एक बढ़ा, कितना से बढ़ा, तो तीन पहले था, तो तीन में से एक बढ़ गया खर्च। अब परसेंट में चेंज कर देंगे हम लोग, तो परसेंट में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। किसी भी फ्रैक्शन को परसेंट में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो वन बाई थ्री ये फ्रैक्शन है, इसको परसेंट में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिए, तो इसको कैलकुलेशन करेंगे हम लोग तो thirty three point three three आएगा, इतना परसेंट। क्लियर है। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखिए, इसमें दिया गया A is to B is to C, ठीक है, ये इसका ratio दिया गया है ए बी और सी का कितना है, वन रूट थ्री और टू है, ये ratio है। यदि सी फोर है तो बी क्या होगा, सी का हम लोग को दे दिया गया है फोर, तो हम लोग को पूछा गया है बी का कितना होगा। तो देखिए ये जितना मल्टीपल होगा ये भी उतना ही मल्टीपल होगा, तो टू का कितना मल्टीपल है ये फोर, तो टू इंटू टू करेंगे तो फोर हो जाएगा, तो बस इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टू रूट थ्री हो जाएगा, two into root three two root three. अगर ए का पूछता तो ए से भी हम लोग क्या करते, टू से मल्टीप्लाई करते तो वन इंटू टू टू हो जाता, लेकिन हमको बी का पूछा गया तो आंसर ये वाला हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, इसमें दिया गया है सोलह सौ चौरानबे रुपया को पी क्यू आर एस में इस प्रकार विभाजित किया जाता है, सोलह सौ चौरानबे रुपया है और ये डिवाइड किया जा रहा है पी क्यू आर और एस में। इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि पी व क्यू के अंशों का अनुपात जो है टू इज टू थ्री है, पी और क्यू का ratio दिया गया है टू इज टू थ्री और क्यू और आर के अंशों का अनुपात है थ्री इज टू फोर, तो क्यू और आर कितना है थ्री इज टू फोर है। तो आर और एस के अंशों का अनुपात फोर इज टू फाइव हो तो प्रत्येक का अंश का अनुपात क्या होगा। देखिए और आर और एस का भी दिया गया है, तो अभी पी क्यू आर ये तीनों का भी हम लोग सॉल्व कर लेंगे, तो ये तो हम लोग का आता ही है, ऐसे कर देंगे। क्लियर है। अब देखिए इसमें हम लोग ऐसे प्रोसेस भी लगाना जरूरी नहीं है, ऐसे तो हम लोग आता ही, इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ लिखेंगे, इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ लिखेंगे और इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ लिखेंगे। अब हम क्यों बोल रहे हैं कि इस ऐसा करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि क्यू देखिए दोनों में सेम है, जब क्यू दोनों में सेम हो, क्यू दोनों में इक्वल हो ऊपर नीचे, तो हम लोग ऐसे का ऐसे ही उतार देंगे। टू इज टू, इसका टू हो जाएगा, इस दोनों थ्री है तो थ्री लिख देंगे, ये फोर है तो फोर लिख देंगे। अब देखिए साइड में अगर कैलकुलेशन करेंगे तो हम लोग का इतना ही आएगा, टू थ्री जा हो जाएगा सिक्स, थ्री थ्री जा हो जाएगा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। हम साइड में कैलकुलेशन करके दिखा देते हैं। अब टू का टेबल में देखिए थ्री बार में, सॉरी थ्री का टेबल में थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। देखिए इतना ही आया, तो इतना हम लोग करने का जरूरत नहीं है, थोड़ा सा माइंड लगाएंगे। ये अगर सेम है तो वैसे उतार देंगे, ये टू है तो उतार दिए, ये दोनों तीन में से एगो तीन, ये दो चार में से एगो चार। अब बात है कि आर और एस का भी यहाँ पे दिया गया है, आर और एस का ratio four is to five, और आर और एस का फोर इज टू फाइव है। तो इसमें भी देखिए हमको कुछ करने का जरूरत नहीं है, यहाँ पे भी क्या है ratio में इक्वल है, यहाँ पे भी क्या है इक्वल है, तो हम लोग क्या हो जाएगा यहाँ पे टू हो जाएगा, ये थ्री इंटू इंटू करने का कोई जरूरत नहीं है, ये भी थ्री हो जाएगा, और ये दोनों फोर है तो फोर हो जाएगा, और ये फाइव है तो फाइव हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं रहता, यहाँ पे फाइव और सिक्स दे देता तो क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे कुछ भी दे देता तो ये वाला कैलकुलेशन तो हम लोग को आता है, ऐसे ऐसे करके मल्टीप्लाई कर देते हैं, लेकिन ये वाला कैलकुलेशन हम लोग को नहीं आता, तो ये वाला हम लोग कैसे करते देखिए, हम साइड में लिख के फिर से कर देते हैं पी क्यू आर एस, ये हमको पता है टू थ्री फोर है और ये फोर इज टू फाइव है। समझाने के लिए वो तरीका भी सीखना जरूरी है। तो ये तो आपको पता है, देखिए ये अगर नहीं रहता, ये वाला नहीं रहता तो ये वाला आपको पता है कि ये वाला कैसे करते, ऐसे ऐसे करके कर देते हैं, लेकिन ये वाला भी है तो इसके साथ भी ऐसे कर दीजिएगा। और दागी का मतलब है, ये सब दागी का मतलब है मल्टीप्लाई, ये दागी मतलब क्या है, इससे इसको मल्टीप्लाई, टू फोर जा हो जाएगा एट, फिर थ्री फोर जा ट्वेल्व, अब फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब देखिए कट जाएगा, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा ट्वेंटी। कटने के बाद ratio इतना आ गया। मतलब था हमको बस ये समझाना कि अगर यहाँ पे कोई दूसरा वैल्यू दे दे तो हम लोग ऐसे तरीके से यूज़ करेंगे, लेकिन इसमें कुछ करना नहीं था, देखने में क्वेश्चन बड़ा था, लेकिन ratio हम लोग को ईजिली निकल के आ गया। तो प्रत्येक व्यक्ति का अंश क्या होगा ये हमको फाइंड करना है कि हर एक को कितना कितना रुपया मिलेगा। टोटल कितना था सोलह सौ चौरानबे है, तो इसको भी हम लोग टोटल कर लेंगे, तो दो तीन पाँच और चार नौ, नौ और पाँच चौदह, तो चौदह से इसको डिवाइड कर देंगे तो हम लोग आएगा एक सौ इक्कीस। ये एक भाग निकल के आ गया। तो प्रत्येक का पूछा गया तो सबसे इसको मल्टीप्लाई कर देना है। क्वेश्चन समझ में आ गया। अब सबसे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे वन ट्वेंटी वन को, इससे भी वन ट्वेंटी वन को, और इससे भी वन ट्वेंटी वन, और ये फाइव से भी वन ट्वेंटी वन को। तो इस दोनों से मल्टीप्लाई करते हैं तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू वन जा टू, दो सौ बयालीस हो जाएगा। इसका हो जाएगा तीन सौ तिरसठ, इसका चार सौ चौरासी और इसका हो जाएगा छः सौ पाँच, और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, इसमें दिया गया है ए व बी की आय का अनुपात इतना है। देखिए ए है बी है, इसका ratio दिया गया फाइव इज टू फोर, और ये ratio किसका है तो इसके आय का है, इनकम का है, ठीक है। ए व बी के व्यय का अनुपात इतना है और व्यय का अनुपात इतना है। व्यय मतलब क्या, खर्च, ठीक है, व्यय मतलब क्या, खर्च, आय मतलब इनकम, इतना कमाया तो इतना खर्च किया, तो बचेगा क्या। यदि वर्ष के अंत में इतना रुपया बचाए और रुपया में बच रहा है आठ सौ रुपया, दोनों आठ सौ रुपया बचाए तो इसका मतलब क्या है, दोनों आठ आठ सौ रुपया करके बचा रहा है, ए भी आठ सौ बचा रहा है और बी भी आठ सौ बचा रहा है, ये कहने का मतलब है ए भी आठ सौ बचा रहा है और बी भी क्या करेगा, आठ सौ रुपया ये बचाएगा। तो ए की आय क्या है, ए की आय हमको फाइंड करना है। तो देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए थोड़ा प्रैक्टिकल होकर सोचिए। ratio मतलब थोड़ा समझिए कि ये पाँच रुपया कमा रहा है तो ये चार रुपया कमा रहा है, ये खर्च कर रहा है तो इसका मतलब ये तीन रुपया खर्च कर रहा है तो ये दो रुपया खर्च कर रहा है, ये कहना चाहता है। अब खुद सोचिए कि ए का पूछा गया है, ए की आय, तो ए का हम कैलकुलेट करते हैं सिर्फ। तो ए क्या कर रहा है, पाँच रुपया कमा रहा है तो तीन रुपया क्या कर रहा है, खर्च कर रहा है। पाँच रुपया कमा के तीन रुपया खर्च कर देगा तो बचाएगा कितना, दो रुपया बचाएगा। ये क्या कितना बचाएगा, दो रुपया बचाएगा, और रुपया में कितना बचा रहा है, आठ सौ बचा रहा है। तो हम बोल सकते हैं दो बराबर आठ सौ, क्लियर है, क्योंकि भाग में दो भाग बचा रहा है और रुपया में आठ सौ बचा रहा है। तो एक ही आय क्या है, तो आय कितना है, पाँच भाग है, तो दो भाग का वैल्यू इतना है, तो पाँच भाग का वैल्यू हम लोग इजीली निकाल सकते हैं। तो निकाल लेंगे हम लोग, तो five is equal to eight hundred, ये डिवाइड में चल जाएगा और ये मल्टीप्लाई में, फाइव का टेबल, ये टू का टेबल में ये फोर हंड्रेड बार में, फोर हंड्रेड इंटू फाइव करेंगे तो टू थाउजेंड हो जाएगा और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखिए, इसमें दिया गया है कि इन्हीं दो स्टेशनों के बीच प्रथम और द्वितीय श्रेणी के किरायों का अनुपात इतना है, मतलब फर्स्ट क्लास है और सेकंड क्लास है, और इसका किराया का ratio है फोर is to one, और ये क्या है, किराया है। तथा प्रथम और द्वितीय श्रेणी में यात्रा करने वाले यात्रियों की संख्या का अनुपात इतना है, और यात्रियों की संख्या कितना है, इतना का अनुपात में है, ये क्या है, यात्री है। यदि कुल इतना रुपया किराया के रूप में एकत्रित हुए, कुल इतना रुपया एकत्रित हो रहा है, ग्यारह हजार रुपया टोटल एकत्रित हो रहा है, ग्यारह हजार रुपया एकत्रित हो रहा है, तो एकत्रित की गई राशि होगी प्रथम श्रेणी में के यात्रियों से एकत्रित की गई राशि होगी, मतलब फर्स्ट क्लास का जो ये श्रेणी है इससे कितना पैसा मिला है वो हमको फाइंड करना है। तो क्वेश्चन समझ में आ गया, अब सॉल्व करेंगे। तो देखिए किराया जो होगा वो रुपया में होगा, तो मान लेते हैं कि ये चार रुपया देगा तो ये कितना देगा, ये एक रुपया देगा। यात्री क्या है, एक जन है और ये चालीस जन है। अगर चार रुपया देगा और एक ही यात्री है तो कितना दे, कितना हो जाएगा टोटल अमाउंट, चार ही रुपया हो जाएगा। अगर एक रुपया करके चालीस यात्री सफर कर रहा है, अगर एक एक रुपया करके देगा चालीस जन तो कितना होगा, चालीस रुपया हो जाएगा। और ये क्या हो गया, टोटल अमाउंट निकल के आ गया, टोटल अमाउंट का ratio आ गया। क्लियर है, टोटल अमाउंट का ratio आ गया। और टोटल अमाउंट हम लोग को पता है ग्यारह हजार है, टोटल अमाउंट कितना है, ये ग्यारह हजार है। अब ratio को चाहे तो हम लोग थोड़ा छोटा कर सकते हैं। देखिए कटेगा फोर का वन, फोर का टेबल में वन बार में, फोर का टेबल में टेन बार में, कट गया तो काट लेंगे। अब टेन और वन इलेवन हो गया, इलेवन से इसको डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इलेवन वन जा इलेवन, तीन गो जीरो, वन थाउजेंड हुआ। तो हमको फाइंड करना है कि फर्स्ट क्लास में कितना पैसा लग, ए, मिला, यात्रियों ने कितना पैसा दिया है, टोटल भाड़ा कितना इसमें निकला है, तो वन इंटू थाउजेंड कर देंगे तो वन इंटू थाउजेंड हो जाएगा वन थाउजेंड, और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखिए, इसमें दिया गया है फिफ्टी नाइन हंड्रेड है, ठीक है, फिफ्टी नाइन हंड्रेड की राशि को ए बी सी में इस प्रकार बांटा गया, बांटा जा रहा है ए बी और सी में, इस प्रकार बांटा गया कि ए और बी का ratio जो है थ्री is to four है और ए, मिलती है, रकम मिलती है, और बी और सी का फाइव is to six के अनुपात में रकम मिलती है, और इसको कितना मिल रहा है, फाइव is to six के ratio में मिल रहा है, तो बी को कितना रुपया मिलेगा, तो हम लोग इजीली निकाल सकते हैं। क्या करेंगे, ऐसे कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। अब तीनों को ऐड करके इसे डिवाइड करेंगे, क्योंकि यही टोटल अमाउंट ये तीनों में बांटा गया है, तो तीनों में मिला करके बांटा है, तो तीनों को ऐड करेंगे हम लोग, ठीक है। तो फिफ्टीन, ट्वेंटी फोर और फिफ्टीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर, इसको ऐड करेंगे तो हम लोग आएगा फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन का टेबल में ये हंड्रेड बार में कट जाएगा। तो पूछा गया बी को कितना मिलेगा, तो बस बी वाले से मल्टीप्लाई कर देना है, जितना भी आया इसको बी वाले से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू थाउजेंड और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखिए, इसमें दिया गया रसायन शास्त्र, रसायन शास्त्र की कक्षा में सत्ताईस विद्यार्थी है। तो रसायन शास्त्र मतलब क्या, केमिस्ट्री, और इसमें कितना स्टूडेंट है, तो सत्ताईस स्टूडेंट है, और बाईस विद्यार्थी भौतिक कक्षा में है, तो फिजिक्स में कितना है, तो बाईस है। इसमें से सात विद्यार्थी ने रसायन और भौतिकी दोनों लिए हैं, तो ये दोनों लिया है कितना, तो ये दोनों मतलब क्या, हम डायरेक्टली बोथ लिख सकते हैं। दोनों कितना लिया है, तो लिया है सेवन, बोथ, ठीक है। तो जब भी ऐसा बने, दो गो रहे और बोथ का बने, तो हम लोग क्या करेंगे, एक ऐसा फिगर बना करेंगे, ठीक है, एक ऐसा फिगर बना लेंगे। अब यहाँ पे केमिस्ट्री है तो लिख देंगे केमिस्ट्री, इधर फिजिक्स लिख देंगे और इधर बोथ कर देंगे। तो बोथ मतलब कौन वाला, ये वाला, ये बीच वाला पार्ट जो है ये बोथ, ये वाला, क्लियर। तो देखिए इतना समझ में आ गया। अब इसको हम लोग सेट कर लेंगे इसी में, इस फिगर में इसको सेट करेंगे, ये वाला जो हम लोग लिखे हैं इसको सेट करेंगे। तो बोथ वाला हम लोग पहले लिख देंगे, ये दोनों वाला सेवन। अब देखिए केमिस्ट्री कितना है, ट्वेंटी सेवन, तो केमिस्ट्री ये है, तो केमिस्ट्री का ये राउंड हो रहा है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक कितना है सत्ताईस, तो यहाँ तक तो सात हो गया। अब जो बचेगा यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा बीस, क्योंकि टोटल सत्ताईस है, तो सत्ताईस में से सात तो यहाँ पे हो गया, अभी बचा कितना, तो बीस बचा, तो बीस इतना हो जाएगा, ये वाला हिस्सा कितना हो जाएगा बीस, और ये सात, तब ना सत्ताईस हो रहा है ये वाला टोटल, क्लियर। बस इससे इसको माइनस करके यहाँ पे लिख दिए। अब देखिए उसी तरीके से फिजिक्स का कितना है, यहाँ तक तो सात है, तो ये बचा कितना हो जाएगा, तो पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस होता है, टोटल हो जा रहा है बाईस, तो मतलब यहाँ से यहाँ तक मिलाएंगे तो बाईस, तो इसको भी तो लेना पड़ेगा, क्लियर। सात इतना और इधर कितना पंद्रह, तब ना बाईस हो गया। यहाँ बाईस लिख देंगे तो बाईस और सात ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए क्या करेंगे इसे इसको माइनस करके हम लोग लिखेंगे, तब ना ये टोटल मिला के बाईस होगा, क्योंकि टोटल इतना बड़का ही ये इसका फिगर है पी का। अब देखिए तो पी के लिए ग्राफ इतना है और सी के लिए ये इतना है। तो बोला गया है क्या, वो हमको फाइंड करना है, केवल भौतिकी लेने वाले विद्यार्थी, तो केवल भौतिकी लेने विद्यार्थी, तो फिजिक्स लेने वाले केवल कितना है, तो पंद्रह है। अब बोलिए पंद्रह कैसे, तो यहाँ तक देखिए, केवल मतलब कितना, ये वाला फिगर देखिए यहाँ तक, इसको मत देखिए, यहाँ तक देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, ये वाला पोर्शन, तो यहाँ तक कि केवल फिजिक्स है, तो केवल फिजिक्स कितना है, पंद्रह है।
और बोल रहा है केवल रसायन शास्त्र लेने वाले विद्यार्थियों का अनुपात और केवल केमिस्ट्री लेने वाले, तो केमिस्ट्री कितना है, तो ये वाला पार्ट है, यहाँ से ये वाला पार्ट है, तो ये कितना है, बीस है, तो बीस लिख देना है। और इसी का ratio पूछा गया है तो ratio हमको निकाल देना है। तो देखेंगे फाइव का टेबल में ये थ्री बार में, फाइव का टेबल में ये फोर बार में, तो थ्री इज टू फोर ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए, इसमें दिया गया एक धनराशि कुछ आदमियों में बराबर बराबर बांटी गई है। यदि आठ आदमी और अधिक होते तो प्रत्येक को एक एक रुपया कम मिलता, और यदि चार आदमी कम होते तो प्रत्येक को एक एक रुपया अधिक मिलता। तो आदमियों की संख्या और धनराशि क्रमशः है। तो इस, इस क्वेश्चन को हम लोग ऑप्शन हिट के मदद से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें ऑप्शन ए हम लोग ले लेते हैं सोलह और अड़तालीस। अब ये क्या है ये देख लेंगे, आदमियों की संख्या और धनराशि। तो ये पहला वाला क्या है, ये आदमी है, और ये क्या है, धनराशि है, मतलब रुपया है, ठीक है। धनराशि हमेशा रुपया में होगा। ऑप्शन ए को हम लोग ले लेते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या बोला है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये अगर मैच कर गया तो हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे एक धनराशि कुछ आदमियों में बराबर बांटी गई, तो इतना आदमी है और इतना रुपया बांटा जा रहा है। यदि तो इतना आदमी है, इतना रुपया अगर बांटा जाएगा तो एक एक आदमी को कितना मिलेगा वो हम लोग निकाल सकते हैं। एक आदमी को कितना मिलेगा या प्रत्येक आदमी को कितना मिलेगा, यहाँ पे लिख देंगे प्रत्येक आदमी को कितना मिलेगा वो हम लोग निकाल सकते हैं। कैसे कि अड़तालीस रुपया है, सोलह आदमी में बांटेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस, तीन तीन रुपया करके मिलेगा। इससे बस डिवाइड कर दिए। अब बोलिएगा कि जैसे हम एग्जाम्पल दे रहे हैं, बीस रुपया है, दो आदमी में बांटेंगे, बीस रुपया को अगर दो आदमी में बांटेंगे तो कितना कितना मिलेगा एक एक आदमी को, तो बोलिए कि दस दस रुपया करके। कैसे हो रहा है, बस इससे इसको डिवाइड कर दिए, उसी तरीके से इसको डिवाइड कर दिए। इतना समझ में आया? ये तो है, लेकिन यहाँ बोल रहा है यदि आठ आदमी और अधिक होते तो आदमी सोलह को है, आठ को अधिक होता तो सोलह और आठ कितना हो जाएगा, चौबीस। क्लियर। तो आदमी अधिक हो रहा है तो पैसा अब कितना मिलेगा, अड़तालीस रुपया ही है, रुपया तो उतना ही है, तो प्रत्येक को एक एक रुपया कम मिलता है। अब देख लेंगे प्रत्येक को कितना मिल रहा है, तो चौबीस दूने अड़तालीस, दो दो रुपया मिल रहा है। अब आदमी अगर आठ को बढ़ा रहे हैं तो अब कितना मिल रहा है एक एक आदमी को, तो दो दो रुपया मिल रहा है, तो कितना हो रहा है, एक एक रुपया कम हो जा रहा है सबका। तो बोल रहा है प्रत्येक आदमी को एक एक रुपया कम मिलता है, तो बात तो सही है, एक एक रुपया कम मिल रहा है। अब और एक कंडीशन दिया है, यदि चार आदमी कम होते है तो इतना, अब चार आदमी बोल रहे हैं कम होते तो सोलह में से चार जाएगा तो कितना हो जाएगा, बारह। क्लियर। सब इसी से कंपेयर करेंगे क्योंकि हम लोग इसी को ऑप्शन से उठाए हैं। अब इससे क्या हो रहा है, चार आदमी कम होते तो बारह आदमी हो जाएगा, तो रुपया तो अड़तालीस ही है, तो प्रत्येक को एक एक रुपया अधिक मिलेगा। तो जाहिर सी बात है आदमी कम हो जाएगा तो रुपया ज़्यादा मिल जाएगा सबको, रुपया बढ़ेगा। अब देखिए बारह चौके अड़तालीस, तो चार चार रुपया अब मिल रहा है प्रत्येक को, तो प्रत्येक को एक रुपया अधिक मिलता है। पहले कितना मिल रहा था, तीन रुपया, अभी कितना मिल रहा है, चार रुपया, एक रुपया अधिक मिल रहा है। क्लियर। तो कंडीशन सेटिस्फाइड कर रहा है, इसमें एक रुपया कम हो जा रहा है और इसमें एक रुपया अधिक हो जा रहा है, जैसा कि कंडीशन में बोला गया है। तो आदमियों की संख्या और धनराशि क्या हो जाएगी, सोलह और अड़तालीस, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
क्वेश्चन नंबर 51 देखिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग खुद से ट्राई करिएगा और आंसर कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि वीडियो काफी बड़ा हो चुका है। अगर क्वेश्चन और सॉल्व कराने लगे तो वीडियो काफी और लंबा हो जाएगा। तो इस आगे का क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट पार्ट में सॉल्व करेंगे। तो जिसको भी ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। Thanks for watching.